इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Microsoft Word में not equal sign किस तरह type कर सकते हैं चलिए देखते हैं क्योंकि keyboard में कही पर भी जो है not equal sign नहीं है और अगर आपको उसकी जुरुत पढ़ रहे हैं तो किस तरह आप type कर सकते हैं laptop में मैं आपको बताता हूँ उसके लिए आपको ये type करना पड़ेंगा alt plus double eight double zero तो मैं आपको practically type करके दिखाता हूँ पहले आपको alt का button दबा कर रखना है और उसके बाद double eight दबाना है फिर double zero और फिर alt का button छोड़ देना है तो इस तरह आप not equal sign type कर सकते हैं मैं आपको एक बार और type करके दिखाता हूँ तो पहले आपको alt का button दबा कर रखना है और उसके बाद double eight फिर double zero और फिर alt का button छोड़ देना है इस तरह आप not equal sign type कर सकते हैं laptop में